अच्छा जी, अब हम स्टार्ट करेंगे next chapter 39, cysts and premalignant conditions of oral cavity and pharynx. सबसे पहले oral cavity और pharynx के बारे में जो सिस्ट बनेंगे उसके बारे में हम डिटेल देखेंगे। रेन्यूला, रेन्यूला क्या होता है? ये असल में एक रिटेंशन सिस्ट होती है जो कि फ्लोर ऑफ the mouth पे बनती है और ये अराइज करती है हमारे mucus gland, submandibular and sublingual salivary gland से या फिर उनके डक्ट्स से ये अराइज करेगी। ठीक है, ये जो तीनों ग्लैंड हैं इनमें से किसी से भी, यानी mucus gland, submandibular, sublingual gland या उनकी डक्ट्स से ये एक फ्लोर ऑफ माउथ पे रिटेंशन सिस्ट बनेगी, उसको हम कहते हैं रेन्यूला। ठीक है, तो ये याद रखिएगा फ्लोर ऑफ माउथ पे एक साइड पे प्रेजेंट हो सकती है, यानी जो हमारा टंग के नीचे ये फ्रेन्युलम होता है, इस फ्रेन्युलम के एक साइड पे ये सिस्ट बनती है। ठीक है, on one side of the frenulum, और ये जो है हमारी टंग को ऊपर अपवर्ड देखिए पुश करेगी, क्योंकि इतना बड़ा मास बन गया, सिस्ट बन गई है, तो उसको अपर अपवर्ड पुश करेगी। याद रखिएगा इसकी दो टाइप्स होती हैं रेन्यूला की, simple ranula and plunging type. तो सिंपल रेन्यूला जो यहाँ पे फिगर में भी दिखाया गया है, ये रिटेंशन सिस्ट होती है जो कि सिर्फ फ्लोर ऑफ the mouth तक ही लिमिटेड रहे, जबकि प्लंजिंग टाइप जो होगी वो एक्सटेंड भी करेगी हमारे नेक के टिश्यूज़ में और एक्सटर्नली प्रेजेंट करेगी इन the सब मेंटल या सब मैंडिबुलर रीजन। ठीक है, यहाँ पर फिगर देखें, प्लंजिंग रेन्यूला का केस है जिसमें याद रखिएगा प्लंजिंग रेन्यूला में जो सिस्ट होगी वो नेक तक एक्सटेंड करेगी, ठीक है, और प्रेजेंट करेगी एक्सटर्नली इस सब मेंटल रीजन में या सब मैंडिबुलर रीजन में, बाहर से मतलब प्रेजेंट करेगी, तो उसको हम कहेंगे प्लंजिंग टाइप। सिंपल में सिर्फ वो under the floor of mouth तक ही लिमिटेड रहेगी, लेकिन नेक तक आ गई है, बाहर से प्रेजेंट कर रही है, तो ये प्लंजिंग रेन्यूला होगा। Then कह रहा है कि फ्लोर ऑफ the mouth में सॉफ्ट सिस्टिक सी स्वेलिंग जो यूजुअली ब्लूइश कलर की हमें इसमें मिलती है, ठीक है, रेन्यूला में ब्लू कलर की होगी, सिस्टिक सी स्वेलिंग होगी, सॉफ्ट होगी। अगर याद रखिएगा रेन्यूला छोटा सा स्मॉल सा है तो उसमें हमने कंप्लीट सर्जिकल एक्सीजन करनी होगी, पॉसिबल है, लेकिन however most of the cases में इसकी सर्जिकल एक्सीजन पॉसिबल नहीं होती। क्यों? क्योंकि जो वाल होती है इसकी वो पतली होती है, थिन होती है, तो इसलिए हम इसको सर्जिकली एक्सरसाइज नहीं कर पाते। तो इंस्टेड हम मार्सुपियलाइजेशन करते हैं। What is marsupialisation? इसको डी कैपिंग भी कहते हैं। यानी इसमें हमने क्या करना होता है, जो रेन्यूला का रेन्यूला की जो रूफ होती है उसको पहले हमने रिमूव करना है और बाकी का जो इनर वाल होगी उसको हम ओरल म्यूकोजा के साथ स्टिच कर देंगे। यानी ये रेन्यूला है तो इसका अगर हम रूफ इसकी हटा दें तो जो इस तरह बन जाएगा, तो इस बाकी इसकी जो बाउंड्री है, इसकी वाल्स हैं, इनर वाल्स, उनको हम बाहर वाले म्यूकोजा के साथ यूँ अटैच कर देंगे, स्टिच कर देंगे, तो ये ओपन रहेगा। ठीक है, तो सिस्ट मतलब एक किस्म से हमने खोल दी एक तरह से, उसको हम कहते हैं मार्सुपियलाइजेशन या डी कैपिंग हम इसको कहते हैं। तो वो केसेस जिनमें सर्जिकल एक्सीजन नहीं की जा सकती क्योंकि जो है या तो वो बहुत ही ज़्यादा वाल्स उसकी थिन है तो फिर हमने फिर मार्सुपियलाइजेशन करनी होती है। देन आता है अगली टाइप की सिस्ट जो है रिटेंशन सिस्ट, ठीक है। रिटेंशन सिस्ट, इसको हम म्यूकोसील भी कहेंगे। यहाँ पर फिगर देखें, इसमें ये रिटेंशन सिस्ट म्यूकोसील दिखाई गई है। ये कहीं पे भी लिप्स पे हो सकती हैं या इवन ये बक्कल म्यूकोजा पे भी बन सकती हैं, ठीक है, लिप्स या फिर बक्कल म्यूकोजा पे। ये भी ब्लूइश या येलो कलर की स्वेलिंग होती हैं, स्मूथ होती हैं और राउंड और फ्लूइड से फिल हुई भी होंगी। म्यूकोसेल याद रखिएगा, इसमें फ्लूइड होगा, किसी भी part of the pharyngeal mucosa में हो सकता है, स्पेशली ये वैलिक्यूला में भी हो सकता है, यानी फेरेंजियल म्यूकोजा में भी हो सकता है। तो मोस्ट इस तरह की सिस्ट वैसे एसिम्टोमेटिक ही होती है, लेकिन बाद में अगर ये बड़ी सिस्ट है और pharynx में हो गई है, वैलिक्यूला में हो गई, तो जाहिर सी बात है वो डिस्फेजिया कॉज करवाएगी। तो इसलिए हमने इसमें ट्रीटमेंट में इसको सर्जिकली एक्साइज करना होता है अगर पॉसिबल रहा, और या फिर हम इसकी भी डी कैपिंग कर सकते हैं, ठीक है, इसकी रूफ को रिमूव करके और इसकी वाल्स, इनर वाल्स को म्यूकोजा के साथ स्टिच कर देंगे। अगली सिस्ट है डर्मोइड सिस्ट। अब डर्मोइड सिस्ट क्या होता है? ये दो परसेंट डर्मोइड सिस्ट जो है वो माउथ में बनती हैं, ठीक है। ये सिर्फ two percent of the dermoid cyst जो है माउथ में बनती हैं। हमने नोज़ में भी पढ़ी थी, बाकी भी जगहों पे होती हैं, लेकिन टू परसेंट माउथ में। तो ये सब लिंगुअली भी हो सकती हैं या सब मेंटल भी हो सकती हैं, डिपेंड करता है इनका रिलेशनशिप माइलोहायोइड मसल के साथ, ठीक है। माइलोहायोइड तो उस हिसाब से सब लिंगुअल या सब मेंटल होगी। सब लिंगुअल वाली जो होंगी वो हमारे फ्लोर ऑफ द माउथ पे प्रेजेंट करेंगी। एक वाइट सा देखिए मास है फ्लोर ऑफ द माउथ पे, ये होंगी सब लिंगुअल। जबकि सब मेंटल अगर बन जाती है तो वो माइलोहायोइड मसल के बिलो बनेगी, ठीक है। और ये सब सब मेंटल वाली माइलोहायोइड के नीचे और हमारी जो चिन होती है उसके बिहाइंड एक स्वेलिंग की तरह प्रेजेंट करेगी, ठीक है। सब मेंटल वाली डर्मोइड सिस्ट देखिए, एक होती है सब लिंगुअल, सब लिंगुअल तो फ्लोर ऑफ द माउथ पे बनेगी, ठीक है, और वाइट सा मास हमें मिलेगा। लेकिन सब मेंटल अगर बनेगा तो वो हमें माइलोहायोइड के नीचे और बिहाइंड द चिन बनती है, तो उसको इस इनको भी हमने सर्जिकली एक्साइज करना होता है डर्मोइड सिस्ट को। यहाँ पर सिस्ट कंप्लीट हुई है। नेक्स्ट है premalignant conditions हमारी oral cavity और pharynx में। तो प्री मैलिग्नेंट यानी आगे जाके जो मैलिग्नेंसी करवाएं, सबसे पहले है ल्यूकोप्लेकिया। ल्यूकोप्लेकिया याद रखिएगा, हम बार बार पढ़ते आए हैं कि एक वाइट पैच होता है, लेकिन रेज्ड वाइट पैच होता है या प्लैक होता है जो म्यूकोजल सरफेस ऑफ माउथ पे बन जाए, जिस तरह यहाँ पे फिगर में दिखाया गया है। हिस्टोलॉजिकली इसमें क्या फीचर्स होते हैं? एक तो इसमें सिंपल कैराटोसिस होती है, various combination of hyper keratosis होगी, पैराकेराटोसिस एंड एकेंथोसिस, ठीक है। हाइपर कैराटोसिस यानी कि इसकी एपिथेलियम थिकन हो जाए, पैराकेराटोसिस यानी कि इसमें जो इनकम्प्लीट मैचुरेशन अगर हो कैरेटिनोसाइट्स की तो उसको हम कहते हैं पैराकेराटोसिस।
एकेंथोसिस यानी कि एपिथेलियम जो है वो हाइपरट्रॉफी शो करेगी तो उसको हम कहेंगे एकेंथोसिस, ठीक है। तो इसके अलावा थर्ड जो यानी हमें सिंपल केराटोसिस मिलेगी और various form of hyperkeratosis and then dysplasia भी मिल सकता है, माइल्ड से लेकर सिवियर तक इसमें डिस्प्लेजिया होगा। तो अब याद रखिएगा ल्यूकोप्लेकिया इस तरह के जो है बकल और जो जिंजाइवल म्यूकोजा है वहाँ पे बन जाते हैं, लेकिन इसके अलावा ये देखिए टंग पे भी बन सकता है, लिप्स पे, पैलेट पे भी ये ल्यूकोप्लेकिया बन सकता है, even floor of the mouth भी इससे इन्वॉल्व हो सकता है। इसमें जो कार्सिनोमा बनने का इंसिडेंस है डेवलपिंग ल्यूकोप्लेकिक पैच में वो होता है five percent of all cases, उनमें मतलब हमें मैलिग्नेंट चेंज मिलता है। तो in order to find out the malignant change हर एक जो ल्यूकोप्लेकिक पैच होता है उसको लाजमी हमने बायोप्साइज करना होता है, बायोप्सी करेंगे हम। स्मोकिंग जो है इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट एटियोलॉजिकल फैक्टर है जिससे ये ल्यूकोप्लेकिया होगा और कार्सिनोमा होगा। मैलिग्नेंट चेंज जो है ल्यूकोप्लेकिया में वो स्मोकर्स में और जो फीमेल्स होती हैं उनमें ज़्यादा टेंडेंसी होती है कि इसमें कार्सिनोमा डेवलप हो आगे, मैलिग्नेंसी हो जाए। और जो पान जब आते हैं बीटल नट्स यानी छालियाँ वगैरह, tobacco in different combination is another etiological factor specially हमारे रीजन में, ठीक है। तो छोटी जो इस तरह की लीजन होती है उनको हम ऑब्जर्व करेंगे और रेगुलर फॉलोअप का कहेंगे पेशेंट को। लेकिन अगर इस तरह की बड़ी लीजन है और वो प्रोग्रेसिव है, बढ़ती जा रही है, तो याद रखिएगा हमने उसको एक्साइज करना होगा और फिर हिस्टोपैथोलॉजी मस्ट करनी होगी आफ्टर एक्सीजन कि इस मैलिग्नेंसी को रूल आउट करने के लिए, वरना बाकी भी हमारे पास क्रायो सर्जरी और लेज़र सर्जरी भी ऑप्शंस होते हैं इसको ट्रीट करने के लिए। ल्यूकोप्लेकिया के बाद आता है हमारे पास अगली premalignant condition एरिथ्रोप्लेकिया, ठीक है। यहाँ पर आपको विजिबल होगा, नाम से पता चल रहा है कि अगर वही इसी तरह का रेज्ड पैच हो लेकिन बस जो है वो रेड कलर का हो, रेड पैच या प्लैक जो कि म्यूकस मेम्ब्रेन पे बने बिल्कुल सिमिलर टू ल्यूकोप्लेकिया, उसको हम कहेंगे एरिथ्रोप्लेकिया। एरिथ्रो से याद रखिएगा रेड है, ल्यूको वाला वाइट होगा। अब इसमें बहुत ज़्यादा हाई पोटेंशियल होता है कि ये मैलिग्नेंट चेंज दिखाए, तो इसको भी हमने वाइडली एक्साइज करना होता है और फिर हिस्टोपैथोलॉजी के लिए स्पेसिमेन देना होगा, ठीक है, एक्सीजन करने के बाद, ताकि मैलिग्नेंसी को हम रूल आउट करें। अच्छा, उसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसमें पास्ट में भी बहुत बार आया है question, oral submucous fibrosis, ठीक है। ये क्या होता है, ये असल में एक क्रॉनिक और इंसीडियस डिसीज़ होती है, ठीक है, इंसीडियसली होगी, क्रॉनिक होगी, जो oral cavity को और इवन कभी कभार pharynx को भी इन्वॉल्व कर सकती है। इसमें क्या होगा, नाम से पता चल रहा है इसमें फाइब्रोसिस हो जाती है, लेकिन सब म्यूकोजल म्यूकोजल लेयर की, ठीक है, म्यूकोजा की नहीं हो रही, सब म्यूकोजल लेयर की फाइब्रोसिस हो जाएगी, तो हम इसको ओरल सब म्यूकोस फाइब्रोसिस कह रहे हैं। तो ये भी एक most important premalignant condition है, लेकिन इसमें जो मैलिग्नेंट चेंज का इंसिडेंस है, यानी कि ये आगे जाके मैलिग्नेंसी करवाए, वो अभी तक अननोन है और कंट्रोवर्शियल है। ज़्यादातर ये यंग फीमेल्स में देखी गई है जो कि लोअर सोशो इकोनॉमिक क्लास से बिलोंग करती हैं, ठीक है, और ये हमारे पार्ट ऑफ the world में बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट है, ठीक है, पाकिस्तान वगैरह में।
तो इसमें पैथोलॉजी क्या है, क्यों ये सब म्यूकोजा में फाइब्रोसिस हुई है, इसकी एग्जैक्ट एटियोलॉजी नहीं पता, लेकिन नियरली जो सारे को केसेस होते हैं उनमें फीमेल्स जो होती हैं वो छालियाँ चबाती हैं, बीटल नट जिसको हम कहते हैं, ठीक है, च्यू करती हैं, या तो अलोन या फिर पान के साथ या टोबैको के साथ छालियाँ चबाती हैं। तो इसके अलावा डाइटरी डेफिशिएंसीज भी इसका कॉज बनती हैं, जिसमें vitamin B complex, vitamin A, iron, zinc और बाकी मिनरल्स भी आ जाते हैं जो कि इसका एटियोलॉजिकल फैक्टर बनते हैं। ठीक है, आयरन, जिंक और बाकी मिनरल्स की डेफिशिएंसी की वजह से हो सकता है। तो बेसिक जो चेंज है इस कंडीशन का वो होता है कि इसमें असल में हमारा जो फाइब्रो इलास्टिक टिश्यू होता है वो लैमिना प्रोप्रिया के अंदर बहुत ज़्यादा डिपॉजिट हो जाता है। ठीक है, इसमें मेनली चेंज यही आया है कि यानी fibro excessive deposition of the fibro elastic tissue in lamina propria. तो उसके ऊपर की जो ओवरलाइंग म्यूकोजा होगी वो उसमें एपिथेलियल एट्रोफी हो जाएगी और इवन कभी कभार उसमें वेजाइकल फॉर्मेशन भी हो जाएंगी। लेटर स्टेज में फिर यहाँ पर फाइब्रोसिस हो जाएगी बहुत ज़्यादा, जो कि स्पेशली सॉफ्ट पैलेट वाले रीजन पे होती है, हमारे इन फॉशियल पिलर्स पे होती है और इवन यहाँ पर जिस तरह बक्कल म्यूकोजा में दिखाया गया है इसमें होगी। ठीक हो गया। तो मेनली बेसिक चेंज यही होता है कि बहुत ज़्यादा इसमें डिपोजिशन हो गई है। किस चीज़ की डिपोजिशन हुई है? Fibro elastic tissue lamina propria में बहुत ज़्यादा डिपॉजिट हुआ है, तो ऊपर वाला म्यूकोजा एट्रोफीड हो गया है और वेजाइकल्स भी बन सकती हैं और बाद में जो है उस पर फाइब्रोसिस हो जाएगी जो कि specially faucial pillar, buccal mucosa और सॉफ्ट पैलेट पे ज़्यादा होगी। That's it. तो पेशेंट किस तरह के क्लिनिकल फीचर से प्रेजेंट करेगा? पेशेंट जो है ज़्यादातर हमारे पास कंप्लेन के साथ आता है कि उसके मुंह में जो है जलन हो रही है, ठीक है, burning sensation of the mouth, और वो मतलब स्पाइसी चीज़ें नहीं खा पाएगा, उसका मुंह बहुत जलता है, स्पाइसी चीज़ें नहीं खा पा रहा। छोटी छोटी टाइनी सी वेजिकल्स भी बन सकती हैं रेपिटेडली, स्पेशली यहाँ पर बक्कल म्यूकोजा पे, ठीक है। और बाद में क्या होगा, थिक शीट फाइब्रस टिश्यू की जो है पूरी इंटायर उसकी हार्ड पैलेट को ऑक्यूपाई करेगी, सॉफ्ट पैलेट को, यूव्यूला, पिलर्स और इनर सरफेस चीक का, और कभी कभार इवन पोस्टीरियर फेरेंजियल वॉल को भी थिक सी एक फाइब्रस टिश्यू की शीट जो है कवर करेगी। तो इस स्टेज पे क्या होता है, पेशेंट अपना मुंह खोल नहीं पाता, रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है माउथ ओपनिंग, ठीक है। यहाँ पर फिगर देखिए, यहाँ पे ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस की वजह से इसका मुंह खुल नहीं पा रहा, रिस्ट्रिक्टेड माउथ ओपनिंग। क्यों? क्योंकि पूरे इंटायर इन सारे एरियाज़ पे जो है hard palate, soft palate, uvula, pillars और चीक पे भी, पोस्टीरियर वॉल पे भी एक थिक सी शीट आ गई है फाइब्रस टिश्यू की, ठीक है। ये बनी है ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस में और पेशेंट अपना खाना भी नहीं खा पाएगा, मुंह ही नहीं खुल रहा। ट्रीटमेंट क्या होता है? अब इसमें कोई भी हम स्पेसिफिक ट्रीटमेंट इस कंडीशन के लिए नहीं देते। मैनेजमेंट जो है वो लाई करती है कि हमने बस इसमें उनको कहना छालियाँ नहीं खानी आपने, बीटल नट खाना कंजप्शन स्टॉप करनी होगी। स्टीरॉइड्स हम टॉपिकली दे सकते हैं या इंजेक्शन या जेल की फॉर्म में, और सिस्टमिकली इंजेक्शन्स भी हम दे सकते हैं ताकि उसको और जो है फाइब्रोसिस ना हो, प्रिवेंट करेंगे हम स्टीरॉइड्स देके। अब हाइलुरोनाइडेज का भी एंजाइम का टॉपिकली इंजेक्शन दिया जाता है स्टीरॉइड के साथ, वो भी इस तरह के केसेस में यूज़फुल रहता है।
पेशेंट को याद रखिएगा हमने इनकरेज करना है कि वो जो है अपनी जॉ को ओपन करने वाली एक्सरसाइजेस परफॉर्म करे, ठीक है। और इसके अलावा वुडन स्टिक्स जो है उनके दांतों के बीच में हम रखेंगे ताकि उसका थोड़ा मुंह खुल सके और जो है जॉ ओपनिंग एक्सरसाइजेस का भी कहेंगे। इसके अलावा डाइटरी डेफिशिएंसीज़ को हमने करेक्ट करना है, विटामिन्स के सप्लीमेंट करेंगे हम, और उसके जो फाइब्रस बैंड बना है उसको हमने सर्जिकली एक्सरसाइज करना होगा और उसको हम कवर कर देंगे विद the raw area को विथ रीजनल रोटेशन फ्लैप्स, ठीक है, in case where there is severe trismus, ठीक है। फिर रॉ एरिया पे फाइब्रस फ्लैप लगा दिया। और याद रखिएगा अगर बहुत ज़्यादा ट्रिस्मस है पेशेंट को, उसका मुंह खुल नहीं पा रहा, तो फिर हम कार्बन डाइऑक्साइड लेज़र कर सकते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड लेज़र की मदद से हम ये जो फाइब्रस बैंड बन गए हैं उसको हमने एक्साइज करना होता है with minimal post operative fibrosis, ठीक है। फिर उसमें हमने एक्साइज करना है, फिर उससे फिर आगे ऑपरेटिव वाली के बाद वाली फाइब्रोसिस भी कम होगी। अब ट्रीटमेंट को बस समराइज़ करें कि हमने मेडिकल ट्रीटमेंट देना है, सर्जिकल मेडिकल में बस सिम्टमेटिक ही है और रिस्क फैक्टर को, एटियोलॉजिकल फैक्टर को, एक्साइटिंग फैक्टर को अवॉइड करें, जैसे बीटल नट पान ना खाए। कॉर्टिकोस्टेरॉइड में हम टॉपिकली भी देंगे, सिस्टेमिकली भी। हाइलुरोनिडेज का इंजेक्शन हमने टॉपिकली देना होता है। जॉ ओपनिंग की एक्सरसाइजेस करवानी है और डाइटरी डेफिशिएंसीज भी करेक्ट करनी है। तो सर्जिकली क्या ट्रीटमेंट होगा हमारा इस कंडीशन में, हमने इसको सर्जिकल एक्सीजन करनी होगी फ्लैप्स की, ठीक है। सर्जिकली एक्साइज करने हैं जो फाइब्रस बैंड होते हैं, फिर रॉ एरिया को हम कवर कर देंगे और कार्बन डाइऑक्साइड लेज़र से भी हम एक्सीजन कर सकते हैं। That's it, ये टॉपिक कंप्लीट हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसको अच्छी तरह से याद करना है। उसके बाद आता है इस चैप्टर का हमारा last topic which is the pharyngeal pouch. इस पर भी बहुत बार पास्ट में एग्जाम्स में क्वेश्चन आता है, वाइवा में भी पूछते हैं that what is pharyngeal pouch. याद रखिएगा इसको हम जेंकर्स डाइवर्टिकुलम भी कहते हैं या हाइपोफेरेंजियल डाइवर्टिकुलम, ठीक है। रॉबिन्स बेसिक पैथोलॉजी में भी जीआईटी में हमने ये डिस्कस किया था कि इसको जेंकर्स डाइवर्टिकुलम या हाइपोफेरेंजियल डाइवर्टिकुलम कहा जाता है। इसमें होता क्या है, जो हमारा इंफीरियर कॉन्स्ट्रक्टर मसल होता है थ्रोट का, ठीक है, तीन कॉन्स्ट्रक्टर्स होते हैं, जो इंफीरियर वाला कॉन्स्ट्रक्टर है उसके जो है दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है उसका थायरोफेरेंजियस, दूसरा क्रिकोफेरेंजियस पार्ट। यहाँ पे फिगर देखें, ये लैरिंग्स है, ठीक है, आगे हमारा पीछे pharynx होता है। pharynx में हमारे जो कॉन्स्ट्रक्टर मसल है उसका भी जो इंफीरियर कॉन्स्ट्रक्टर है उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है ये थायरोफेरेंजियस मसल, दूसरा क्रिकोफेरेंजियस, ये मिलाकर जो है बनता है हमारा इंफीरियर फेरेंजियल मसल, ठीक है। तो अब ये जो दो मसल्स होते हैं इनके दरमियान एक पोटेंशियल गैप होता है, याद रखिएगा, इसको हम कहते हैं किलियंस डेहिसेंस, ठीक है, इस गैप को कहेंगे। तो म्यूकस मेम्ब्रेन जो होती है इस सिचुएशन में ये बल्ज कर सकती है between the two parts of the inferior constrictor when cricopharyngeus sphincter contract prematurely during the second stage of deglutition, ठीक है। इसमें क्या बोला जा रहा है कि हमारा सेकंड स्टेज डिग्लूटिशन का होता है फेरेंजियल स्टेज, ठीक है। तो उस सेकंड स्टेज यानी फेरेंजियल स्टेज ऑफ डिग्लूटिशन के दौरान अगर हमारा ये जो क्रिकोफेरेंजियस मसल है ये प्रीमेच्योरली पहले कॉन्टैक्ट कर कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है, पहले इसकी प्रीमेच्योरली कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगी और तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो म्यूकोज़ा है अंदर हमारा फेरेंजियल म्यूकोज़ा वो बाहर बल्ज कर सकता है इन दोनों पार्ट्स के दरमियान, हमारे इंफीरियर फेरेंजियल मसल्स के दोनों पार्ट्स के दरमियान से ये म्यूकोज़ा बाहर आ सकता है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि डीग्लूटिशन के सेकंड फेज़ के दौरान ये प्रीमेच्योरली क्रिकोफेरेंजियस कॉन्ट्रैक्ट कर गया, ठीक है। तो अब ये जो फेरेंजियल पाउच उसकी वजह से बना, ये असल में न्यूरोमस्कुलर इनकोऑर्डिनेशन की वजह से बना हुआ है, ठीक है, क्योंकि वो प्रीमेच्योरली कॉन्ट्रैक्ट कर गया, न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशन नहीं है तो ये पाउच बन गया है, ठीक हो गया। इसको हम कहते हैं फेरेंजियल डाइवर्टिकुलम या फिर ज़ेंकर्स डाइवर्टिकुलम या फिर हाइपोफेरेंजियल डाइवर्टिकुलम। यहाँ पर फिगर देखें, वही फेरेंजियल पाउच दिखाया गया जो बल्ज कर रहा है between the two part of the inferior constrictor muscle, ठीक है। ये क्रिकोफेरेंजियस मसल, ये इंफीरियर कॉन्स्ट्रिक्टर मसल का है, क्रिकोफेरेंजियस है और ऊपर थायरोफेरेंजियस होगा, उसके दरमियान की स्पेस में से ये प्रोट्रूड कर रहा है, ठीक है। ये क्रिकोफेरेंजियस, ये थायरोफेरेंजियस। तो उसके बाद ये न्यूरोमस्कुलर इनकोऑर्डिनेशन की वजह से पाउच बना। याद रखिएगा जो भी हम खा पी रहे हैं फूड वगैरह, तो वो इस पाउच के अंदर कलेक्ट हो सकता है, जिसकी वजह से इस पाउच की इनलार्जमेंट हो जाएगी, बड़ा हो जाएगा। तो जब ये पाउच जो है सर्टेन साइज़ का हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, तो ये ये क्या करेगा फिर, ये हमारी इसोफेगस के साथ लाइन कर जाएगा। यानी ज़ाहिर सी बात है यहाँ पर जो है हमारा इसोफेगस है नीचे ही, ठीक है, और यहाँ पे अगर पाउच बना है, फॉर एग्जांपल इसमें नहीं दिखाया गया, तो यहाँ से एक किलियन डेहिसेंस स्पेस से अगर पाउच बना तो फिर वो उसमें फूड गया और इतना ज़्यादा अगर उसका साइज़ हो गया तो वो यूँ नीचे आ जाएगा और हमारी इसोफेगस के साथ ही लाइन में होगा। तो जो भी हम खा रहे होंगे वो ज़्यादा ससेप्टेबल होगा कि इस पाउच में एक्यूमुलेट हो, फूड वगैरह डायरेक्टली उसमें जा रहा होगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, और फर्दर उसका साइज़ इंक्रीज़ होगा पाउच का और वो और ज़्यादा एक्सपेंड होगा और हमारी इस नीचे वाली इसोफेगस पे प्रेशर देगा, जिससे पेशेंट को डिस्फेजिया होगा, ठीक हो गया। तो क्लिनिकल फीचर्स में पेशेंट किस तरह से प्रेजेंट करेंगे, पेशेंट करेगा कंप्लेन, वो कहेगा कि मेरे गले में लंप है, ठीक है, वो कहेगा कि या मेरे थ्रोट में कोई चीज़ है या फिर मुझे लंप महसूस हो रहा है। जब पाउच छोटा होगा तब वो इस तरह से प्रेजेंट करेगा, लेकिन जैसे ही ये पाउच बड़ा होता जा रहा है साइज़ में तो पेशेंट को अब डिस्फेजिया होना शुरू होगा, ठीक है। तो मतलब खाना खाने के बाद जो है रीगर्जिटेशन होगी उसके अनडाइजेस्टेड फूड की, यानी उसके मुंह से बाहर आ रहा होगा खाना जो भी उसने खाया था, रीगर्जिटेट होगा। Overflow of the regurgitated food into the larynx, यानी इतना ज़्यादा ये बाहर आ रहा है रीगर्जिटेट रहा और फिर लेरिंग्स में जाएगा तो उससे सिवियर किस्म की उसको कफिंग होगी, ठीक है, इस तरह के फीचर्स प्रेजेंट करेगा। फूड जो है वो रात के टाइम पे भी रीगर्जिटेट हो सकता है जब पेशेंट स्पेशली रिकम्बेंट पोजीशन में होता है।
तो वेट लॉस हो जाएगा डिस्फेजिया की वजह से, जो भी खा रहा है वो न्यूट्रिशन नहीं मिल रही तो उसका वेट लॉस होगा। और इसके अलावा जब हम एक्सरे बैरियम स्वेलो करते हैं उससे ही हम डायग्नोज कर पाएंगे, उससे ये सैक और सैक का साइज़ जो है हमें हमें क्लियर नज़र आएगा। यहाँ पर ये फिगर देखें, इसमें दिखाया गया है एक्सरे बैरियम स्वेलो किया गया है लेटरल में, और यहाँ पर इस व्यू में एंटीरो पोस्टीरियर व्यू में, इसमें देखिए लेटरली हमें फेरेंजियल पाउच नज़र आ रहा है और यहाँ पर एंटीरो पोस्टीरियरली व्यू में। तो ट्रीटमेंट क्या है? कन्वेंशनली इस फेरेंजियल पाउच को हमने ओपन सर्जरी करनी होती है और इस पाउच को एक्साइज करना होगा, ठीक है, एक्सीजन ऑफ the pouch या डाइवर्ट, इसको हम डाइवर्टिकुलोटोमी कहेंगे। या फिर हमने इसके अलावा साथ में क्रिकोफेरेंजस मसल की डिवीज़न करनी होती है, ठीक है, इसको क्रिकोफेरेंजियल मायोटोमी कहते हैं, ठीक है। पाउच को एक्साइज किया और क्रिकोफेरेंजियल मसल को डिवाइड कर दिया। तो डॉलमैन ने डिस्क्राइब की है endoscopic division of the common wall between the posterior pharyngeal wall and the anterior wall of the pouch. अच्छा, तो उसमें क्या कह रहा है कि डॉलमैन ने जो है ना एक एंडोस्कोपिकल उसने ट्रीटमेंट बताया कि एंडोस्कोपिकली हम ट्रीटमेंट दें, इसको हम डिवाइड कर दें उस कॉमन वॉल को जो कि हमारे ईसोफेजियल लूमेन और यानी डाइवर्टिकुलम के दरमियान जो एक वॉल है उसको कॉमन वॉल बना दें, इनको डिवाइड कर दें, ठीक है, एक कर दें, देखें एक कर दिया गया है, तो मतलब इनमें बीच में कोई वॉल नहीं होनी चाहिए। तो ये इलेक्ट्रोकॉटरी के साथ किया जाए तो इसको पॉपुलरली कहा जाता है डॉलमेंस ऑपरेशन, ठीक हो गया। तो उसमें जो इसमें जो है स्पेशली डिज़ाइंड एक स्लोटेड एंडोस्कोप यूज़ किया किया गया, उसने इंट्रोड्यूस करवाया इस पर्पज़ के लिए, मतलब ये एंडोस्कोपिकली किया जाता है। लेकिन इस टेक्निक का मेन मसला ये था कि इसमें बहुत ज़्यादा मॉर्बिडिटी हो रही थी, क्योंकि इसमें जो भी कंटेंट वगैरह है वो मेडियास्टिनम में लीक हो सकता है और उसकी वजह से मेडियास्टिनाइटिस हो सकता है, मेडियास्टिनम की इन्फ्लामेशन। लेकिन अब जो है ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई है कि मतलब इसकी हम इसकी डिवीज़न करें इंटीरियर वॉल की, लेकिन लेज़र की मदद से, यानी एंडोस्कोपिक लेज़र डाइवर्टिकुलोटोमी और स्टेपलर गन की मदद से, एंडोस्कोपिक स्टेपलर असिस्टेड डाइवर्टिकुलोटोमी, तो उससे ये मसला भी हल हो गया और यही इसमें ट्रीटमेंट रहता है डॉलमेंस ऑपरेशन। ठीक हो गया, that's it. अल्हम्दुलिल्लाह ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। अब इसमें जो है समराइज़ कर लेते हैं हम की पॉइंट्स। हमने इसमें स्टार्टिंग में रिटेंशन सिस्ट के बारे में पढ़ा, माउथ और oral cavity में बहुत कॉमन होती हैं। सर्जिकली हमने रिटेंशन सिस्ट को एक्सरसाइज करना होता है और माउथ जो होता है अगर मतलब वो छोटी हैं तो एक्सरसाइज करेंगे, लेकिन डिफ़िकल्ट होता है उनको एक्सरसाइज करना अगर उनकी वॉल थिन हो, पतली सी वॉल हो, तो उस केस में हमने मार्सुपियलाइजेशन करनी होती है जिसको हम डी कैपिंग कहेंगे, ठीक है। अगर कोई भी इसमें, अगर हमारी oral cavity में कोई भी मिसाल प्रोग्रेसिव लीजन बन रही है तो उसमें मेलिग्नेंसी का सस्पिशन होना चाहिए और उसको हमने लाजमी बायोप्सी के लिए भेजना होगा। रेगुलर फॉलोअप चाहिए होता है, premalignant जितनी भी कंडीशंस होती हैं माउथ की उसमें लाजमी हम फॉलोअप का कहते हैं पेशेंट को। ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस हमने कहा बहुत ही कॉमन है हमारे पार्ट ऑफ the globe में, क्योंकि यहाँ पे बीटल नट, पान और टोबैको की कंजप्शन बहुत ज़्यादा की जाती है। डिफ़िकल्ट वर्ड में मार्सुपियलाइजेशन है, ये जो वर्ड है याद रखिएगा मार्सुपिया से डिराइव हुआ है, इसका मतलब होता है पाउच ऑफ फीमेल कैंगारू, ठीक है, फीमेल कैंगारू होती है ना, तो उसके जो है उसका पाउच होता है जिसमें उसने अपना बेबी रखा होता है।
तो ये मार्सुपियलाइजेशन जो है ये असल में एक सर्जिकल प्रोसीजर होता है जिसमें जो सिस्ट का सरफेस होता है उसको हमने रिमूव करना होता है और फिर उसकी जो इनर लाइनिंग्स होती हैं उसको फिर हमने क्या करना होता है, सरफेस के साथ स्टिच कर देना होता है, ठीक है, यूँ। तो इसको हम कहते हैं मार्सुपियलाइजेशन। That's it. अब बेसिक यूज़ कर लेते हैं हम। ट्वेंटी ईयर ओल्ड गर्ल जो है वो प्रेजेंट की गई विथ प्रोग्रेसिवली इंक्रीजिंग स्वेलिंग जो कि उसके फ्लोर ऑफ माउथ पे बनी है, लास्ट सिक्स मंथ से बनी है। एग्जामिनेशन पे हमें वो स्वेलिंग लार्ज नज़र आई, राउंड थी, स्मूथ थी, ब्लू कलर की थी और right side of the floor of the mouth पे थी। अब यहाँ पे इसमें ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस कौन सा होगा, याद रखिएगा ये जो है हमें इसमें हम मार्सुपियलाइजेशन करेंगे बिकॉज ये जो इसमें स्वेलिंग हुई है ये रेन्यूला को इंडिकेट कर रही है ये सारे सिम्टम्स, ठीक है, कि प्रोग्रेसिवली स्वेलिंग बढ़ रही है, फ्लोर ऑफ माउथ पे है और साइड ऑफ फ्लोर पे है और ब्लू भी है, राउंड भी है, स्मूथ भी है। अगर इसमें फ्लूइड होता तो हम कहते हैं ये म्यूकोसील है, ठीक है। तो दोनों का वैसे ट्रीटमेंट मार्सुपियलाइजेशन था। देन है what is the most common site for leukoplakia in the oral cavity. Oral cavity में ल्यूकोप्लेकिया मोस्ट मोस्ट लाइकली ज़्यादातर बक्कल म्यूकोजा पे होता है, ये आपने याद रखना है। Forty year old male patient had a lesion in the oral cavity for which surgery was advised. Patient refused for the surgery, but after some time he, he came with a malignant change in this lesion. What is mostly likely the possibility for the earlier lesion? तो क्योंकि वो जो lesion थी मैलिग्नेंसी में चेंज हो गई तो ल्यूकोप्लेकिया भी हो सकती है मैलिग्नेंसी, लेकिन मोस्ट लाइकली एरिथ्रोप्लेकिया हंड्रेड परसेंट वो मैलिग्नेंसी में चेंज हो जाता है। Twenty seven year old male patient जो है डायग्नोस हुआ सिंपल रेनुला के साथ। अब साइट कौन सी होती है इस पैथोलॉजी की जहाँ पे ये सिंपल रेनुला प्रेजेंट होता है, तो ज़्यादातर simple ranula floor of the mouth पे प्रेजेंट होता है, ठीक है। देन आता है हमारे पास last question, what are the two common clinical varieties of ranula. एक था सिंपल रेनुला एंड दूसरा था प्लंजिंग टाइप, ठीक है। प्लंजिंग टाइप वाला वाला नेक रीजन में और एक्सटेंड कर रहा था, लेकिन सिंपल वाला फ्लोर ऑफ द माउथ तक लिमिटेड था। दैट्स इट, ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट वीडियो से इंशाल्लाह हम चैप्टर फोर्टी इस सेक्शन का लास्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, which is the neoplasia of the oral cavity and pharynx.